आज के इस वीडियो में यहाँ पर समझेंगे Spinal Cord Compression के बारे में कि एक्चुअल में Spinal Cord Compression kya hota hai, क्या क्या इसके Causes होते हैं जो Spinal Cord Compression को कॉज करते हैं, Spinal Cord Compression के कंडीशन में क्या क्या Symptoms देखने को मिलते हैं, कैसे इसको डायग्नोस किया जाता है, क्या इसमें ट्रीटमेंट प्रोवाइड किया जाता है, ये सारा कुछ बहुत ही सिंपल लैंग्वेज में डिस्कस करने वाले हैं। सो बने रहिए हमारे साथ इस वीडियो में। अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, साथ में बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए ताकि कोई भी न्यू वीडियो आए सबसे पहले आपको नोटिफिकेशन मिले। सबसे पहले यहाँ पर ये समझ लेते हैं कि एक्चुअल में Spinal Cord Compression kya hota hai. गाइस, जो स्पाइनल कॉर्ड होती है उसमें कोई अगर इंजरी हो जाती है या फिर कोई स्पाइनल कॉर्ड की डिजीज़ हो जाती है जिसके कारण यहाँ पर स्पाइनल कॉर्ड पर प्रेशर पुट होता है। जो स्पाइनल कॉर्ड होती है उस पर प्रेशर पड़ता है, स्पाइनल कॉर्ड कंप्रेस होने लगती है। ओके, तो इस कंडीशन को हम लोग बोलते हैं Spinal Cord Compression. ठीक है, यहाँ पर जब स्पाइनल कॉर्ड कंप्रेस होती है जिसके कारण स्पाइनल कॉर्ड का जो नॉर्मल फंक्शन होता है वो डिसरप्ट हो जाता है। ठीक है, तो यहाँ पर Spinal Cord Compression के कंडीशन में पेशेंट को जो है बैक पेन देखने को मिलता है, नंबनेस देखने को मिलती है, इसके साथ साथ यहाँ पर मसल वीकनेस देखने को मिलती है, लेग्स में पेन देखने को मिलता है, हैंड्स में पेन देखने को मिलता है, इसके साथ साथ अदर प्रॉब्लम्स भी देखने को मिलती हैं। नेक्स्ट गाइस, यहाँ पर जो Spinal Cord Compression है ये सडन भी हो सकता है या फिर जो Spinal Cord Compression है ये ग्रेजुअली भी हो सकता है। अगर किसी पर्सन में Spinal Cord Compression सडन होता है तो उस कंडीशन में जो Symptoms हैं वो हो सकता है कुछ मिनट में आपको देखने को मिले, या फिर जो Symptoms हैं वो, वो कुछ आपको कुछ आवर्स में मिल सकते हैं या फिर कुछ डेज़ में आपको Symptoms देखने को मिल सकते हैं। नेक्स्ट यहाँ पर बात करते हैं Causes की। कौन-कौन से ऐसे Causes हैं जो Spinal Cord Compression को कॉज करते हैं। गाइस, यहाँ पर जो सबसे फर्स्ट कॉज है वो है बोन्स। अगर स्पाइनल कॉर्ड की बोन्स में कोई प्रॉब्लम है तो उसके कारण यहाँ पर Spinal Cord Compression देखने को मिल सकता है। जैसे कि यहाँ पर जो स्पाइनल कॉर्ड की बोन्स होती हैं, जो वर्टिब्रा होते हैं वो डिसलोकेट हो जाते हैं, या फिर जो वर्टिब्रा होते हैं वो फ्रैक्चर हो जाते हैं, जिसके कारण यहाँ पर Spinal Cord Compression देखने को मिलता है। नेक्स्ट यहाँ पर अगर स्पाइनल कॉर्ड की जो बोन्स हैं वो वीक हो गई हैं, उसमें ओस्टियोपोरोसिस हो गया है, तो उसके कारण भी यहाँ पर Spinal Cord Compression देखने को मिलता है। नेक्स्ट यहाँ पर जो कॉज है वो है कनेक्टिव टिश्यू। अगर यहाँ पर सीवियर स्पाइनल इंजरी के टाइम पे अगर कनेक्टिव टिश्यू कंप्रेस हो जाते हैं, जैसे कि यहाँ पर लिगामेंट, अगर यहाँ पर लिगामेंट कंप्रेस होता है तो उसके कारण भी Spinal Cord Compression देखने को मिलता है। नेक्स्ट यहाँ पर जो कॉज है वो है हिमेटोमा। अगर स्पाइनल कॉर्ड के अराउंड में कोई ब्लड क्लॉट बन जाता है, कोई ब्लड का एक्यूमुलेशन होता होता है तो उसके कारण भी यहाँ पर Spinal Cord Compression देखने को मिलता है। जो यहाँ पर हिमेटोमा है ये एक मोस्ट कॉमन कॉज है Spinal Cord Compression का। ओके, नेक्स्ट यहाँ पर जो कॉज है वो है ट्यूमर। अगर स्पाइनल कॉर्ड में किसी भी टाइप का ट्यूमर डेवलप होता है तो जो ट्यूमर होता है ये आसपास की सेल्स को कंप्रेस करने लगता है, ठीक है। तो यहाँ पर स्पाइनल कॉर्ड ट्यूमर के कारण भी Spinal Cord Compression देखने को मिलता है। नेक्स्ट यहाँ पर जो कॉज है वो है कलेक्शन ऑफ पस। अगर स्पाइनल कॉर्ड के अराउंड में या फिर स्पाइनल कॉर्ड में कोई पस का कलेक्शन होता है, कोई पस का एक्यूमुलेशन होता है तो उसके कारण भी यहाँ पर Spinal Cord Compression देखने को मिलता है। नेक्स्ट यहाँ पर जो कॉज है वो है स्पाइनल कॉर्ड हर्निएटेड। अगर स्पाइनल कॉर्ड में हर्निया हो जाता है तो उसके कारण भी यहाँ पर Spinal Cord Compression देखने को मिलता है। नेक्स्ट यहाँ पर बात करते हैं सिम्टम्स की कि Spinal Cord Compression के कंडीशन में क्या क्या सिम्टम्स देखने को मिलते हैं। गाइस यहाँ पर अगर Spinal Cord Compression की सिम्टम्स की बात करें तो जो सिम्टम्स हैं वो सडन भी डेवलप हो सकते हैं या फिर जो सिम्टम्स हैं वो स्लोली भी डेवलप हो सकते हैं। अगर स्पाइनल कॉर्ड में कोई इंजरी हो जाती है जिसमें वर्टिब्रा डिसलोकेट हो जाते हैं या फिर वर्टिब्रा फ्रैक्चर हो जाते हैं तो उस कंडीशन में जो सिम्टम्स हैं वो सडन देखने को मिलेंगे। या फिर स्पाइनल कॉर्ड में कोई कोई अगर हीमेटोमा हो जाता है, कोई स्पाइनल कॉर्ड की कोई डिजीज़ हो जाती है या फिर कोई स्पाइनल कॉर्ड में ट्यूमर होता है तो उस कंडीशन में जो सिम्टम्स हैं वो स्लोली देखने को मिलेंगे। नेक्स्ट यहाँ पर अगर सिम्टम्स की बात करें तो सबसे पहले यहाँ पर पेशेंट को डिस्कम्फर्ट फील होगा, इसके साथ साथ बैक रीजन में उसको पेन देखने को मिलेगा। नेक्स्ट यहाँ पर पेशेंट में नेक रीजन में पेन और स्टिफनेस देखने को मिलेगी और जो पेन है वो लोअर बैक साइड में भी पेन देखने को मिलेगा। नेक्स्ट गाइस यहाँ पर जो है बर्निंग पेन देखने को मिलेगा। ये जो बर्निंग पेन है ये एक्चुअली आर्म और बटक्स रीजन में स्प्रेड होगा। इसके साथ साथ पेशेंट में नंबनेस देखने को मिलेगा। नंबनेस के साथ साथ यहाँ पर जो लेग्स और जो आर्म्स हैं उसमें वीकनेस भी देखने को मिलेगी। नेक्स्ट यहाँ पर loss of sensation in the feet देखने को मिलेगा। जो फीट हैं उनमें सेंसेशन लॉस हो जाएगा। इसके साथ साथ यहाँ पर जो सेक्सुअल फंक्शन है वो भी डाउन हो जाएंगे। पेशेंट के जो सेक्सुअल फंक्शन है उसमें भी डिसेबिलिटी देखने को मिलेगी। नेक्स्ट यहाँ पर गाइस सीवियर मसल वीकनेस भी देखने को मिलेगी। सो गाइस ये कुछ सिम्टम्स हैं जो Spinal Cord Compression के कंडीशन में देखने को मिलते हैं।
नेक्स्ट यहाँ पर बात करते हैं डायग्नोस्टिक टेस्ट की। कौन कौन से ऐसे डायग्नोस्टिक टेस्ट होते हैं जिनसे हम Spinal Cord Compression को डायग्नोस करते हैं। सबसे पहले यहाँ पर पेशेंट में फिजिकल एग्जामिनेशन किया जाता है। फिजिकल एग्जामिनेशन में ये देखते हैं कि कोई स्पाइनल कॉर्ड में कोई टेंडरनेस वगैरह चेक करते हैं, ठीक है। इसके साथ साथ कोई अगर इंजरी हो, कोई कोई अगर फ्रैक्चर हुआ है या फिर स्पाइनल कॉर्ड में कोई स्वेलिंग है, कोई रेडनेस है, ये सारी चीज़ें जो हैं फिजिकल एग्जामिनेशन में असेस की जाती हैं। नेक्स्ट यहाँ पर पेशेंट का एमआरआई करवाया जाता है। एमआरआई में अगर कोई भी स्पाइनल कॉर्ड में कोई कंप्रेशन होता है, कोई फ्रैक्चर होता है या फिर कोई वर्टिब्रा अगर डिसलोकेट होती है तो ये सारी चीज़ें पता लग जाती हैं। नेक्स्ट यहाँ पर एमआरआई के साथ साथ सीटी स्कैन भी करवा सकते हैं। नेक्स्ट यहाँ पर पेशेंट में माइलोग्राम किया जाता है, माइलोग्राम या फिर माइलोग्राफी भी टेस्ट किया जाता है। नेक्स्ट यहाँ पर पेशेंट का जो स्पाइनल कॉर्ड का जो एक्सरे है वो भी किया जाता है। तो ये जो डायग्नोस्टिक टेस्ट हैं इनसे Spinal Cord Compression को डिटेक्ट किया जाता है। नेक्स्ट यहाँ पर बात करते हैं ट्रीटमेंट की। Spinal Cord Compression के कंडीशन में क्या ट्रीटमेंट प्रोवाइड किया जाता है। गाइस यहाँ पर अगर किसी पर्सन को Spinal Cord Compression होता है तो उसमें पार्शियली या फिर कंप्लीट स्पाइनल कॉर्ड का जो फंक्शन है वो लॉस हो जाता है। तो यहाँ पर Spinal Cord Compression के कंडीशन में इमीडिएटली जो है Spinal Cord Compression को रिलीव करना होता है। अगर यहाँ पर स्पाइनल कॉर्ड के कंप्रेशन को इमीडिएटली रिलीव ना किया जाए तो यहाँ पर स्पाइनल कॉर्ड का जो नर्व पाथवे होता है वो डिस्ट्रॉय हो जाएगा। अगर नर्व पाथवे डिस्ट्रॉय हो गया तो जो स्पाइनल कॉर्ड है वो परमानेंटली डैमेज हो जाएगी। ओके, तो यहाँ पर परमानेंटली डैमेज को प्रिवेंट करने के लिए जो डॉक्टर्स होते हैं वो सर्जरी को परफॉर्म करते हैं। इमीडिएटली इमीडिएटली यहाँ पर सर्जरी की नीड होती है। सर्जरी के दौरान यहाँ पर स्पाइनल कॉर्ड में एक रॉड को इंसर्ट किया जाता है। रॉड को इंसर्ट करने के बाद स्पाइनल कॉर्ड को स्टेबलाइज किया जाता है। नेक्स्ट यहाँ पर अगर मेडिकेशन की बात करें तो Spinal Cord Compression के कंडीशन में पेशेंट को कॉर्टिकोस्टेरॉइड ड्रग दिए जाते हैं। कॉर्टिकोस्टेरॉइड ड्रग्स में जैसे कि डेक्सामेथासोन, बीटामेथासोन, ये जो ड्रग्स होते हैं ये स्पाइनल कॉर्ड के स्वेलिंग को कम करते हैं। ओके, स्वेलिंग को रिड्यूस करने के लिए यहाँ पर डेक्सामेथासोन या फिर बीटामेथासोन ड्रग दिया जाता है। नेक्स्ट यहाँ पर अगर स्पाइनल कॉर्ड में कोई फ्लूइड बिल्डअप है, कोई फ्लूइड एक्यूमुलेट हो गया है तो उसको सर्जरी के थ्रू फ्लूइड को ड्रेन किया जाता है। उसके बाद पेशेंट को एंटीबायोटिक्स एडमिनिस्टर की जाती है। नेक्स्ट यहाँ पर अगर जो Spinal Cord Compression है वो हीमेटोमा की वजह से हुआ है तो उस कंडीशन में सर्जरी के थ्रू उस हीमेटोमा को रिमूव किया जाता है। जो ब्लड एक्यूमुलेट होता है स्पाइनल कॉर्ड के अराउंड में उस ब्लड को भी ड्रेन किया जाता है। उसके बाद यहाँ पर पेशेंट को एंटीकोगुलेंट ड्रग दिए जाते हैं और नेक्स्ट यहाँ पर पेशेंट को जो है प्लाज्मा भी ट्रांसफ्यूज़ किया जाता है। ओके, सो आई होप आप लोग सारी चीज़ समझ गए होंगे। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक कर देना। अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं चैनल को सब्सक्राइब कर देना, क्योंकि ऐसे ही इन्फॉर्मेटिव वीडियोज़ हमारे यूट्यूब चैनल पर मिलती रहती हैं। Thank you.